पार्टी के लिए विग्यापन छपवाना केजरिवाल सरकार को भारी पढ़ सकता है। क्योंकि उपराजेपाल ने सरकारी विग्यापनों की आड़ में जारी किये गए पॉलिटिकल विग्यापनों पर किये गए खर्च की वसूली के आदेश भी दिये हैं। अब सारी रगम आम आदमी पार्टी से वसूली जाएगी। अलाकि आम आदमी पार्टी इस मामले को लेकर हाई कोर्ट में भी गई लेकिन हाई कोर्ट ने ना तो कोई राहत दी और नहीं कारवाई पर रोक लगाई। इस मामले में दिल्ली कॉंग्रिस के अध्यक्षा जेमाकर ने उपरा जेपाल के कारियाले में 2016 में अपनी शिकायत दरच करवाई थी। उन्होंने आरोप लगाए था कि दिल्ली के आमादमी पार्टी की सरकार में विग्यापनों पर 97 करोड रुपए के खलत तरीके से खर्च किये गए शिकायत की गई। ये राए दूसरे राज़ के मुद्दे पर थी। 29 मार्च 2017 को ये मामला दिल्ली के अलजी के समक्ष आया। इसके बाद उपरा जेपाल ने इस तरह के विग्यापनों पर खर्च की गई राशी को रिकवर करने का आदेश दिया। और नए पेमिंट को रोके जाने का भी आदेश दिया। इसके अलावा उन्होंने इस मामले में जाच तैक करने की और जिम्मधारी भी तैक करने का निर्देश दिया। सुचना एवम प्रसार निदेश शाले के सचेवने 30 मार्च 2017 को आम आदमी पार्टी को एक नोटिस जारी कर ऐसे विग्यापनों पर खर्च की गई 97 करोड रुपए वापस जमा करने के लिए कहा था। आद मी पार्टी ने इस नोटिस को डिल्ली हाई कोड में चुनौती दी दिल्ली सरकार के एक वरिश्ट अधिकारे ने कहा खलाकि इस मामले में आपको स्टे आअर्डर नहीं मिला है और नाहीं कोई राहत कोड की तरफ से दी गई थी उनोने कहा इस मामले में जिम्मधारी तैकरते हुए पांच सबॉर्डिनेट्स अधिकारी जो इससे पहले डी आईपी में कारे रिथे उन्हें सस्पेंट कर दिया गया है। कि द्वेदी अंडमान और निकुबार में अपनी सेवाएं दे रहे हैं।